दोस्तो बांजबन यानि इन्फर्टिलिटी की समस्या पिछले कुछ सालों में काफी बढ़ गई है बैंगलोर रिस्थित मेडिगल कंपनी इनिटियो के सर्वे के अनुसार भारत में लगवक 2.75 लाग कपल्स बांजबन का सिकार हैं यानि हर 10 में से एक कपल साधी के बाद बच्चा पैदा करने में सक्षम नहीं है बांजबन के बारे में लोगों के मन में कई गलत धारनाएं हैं लेकिन डॉक्टर्स मानते हैं कि ज़्यादतर लोगों में बांजबन का कारण उनकी गलत आदते होती हैं दोस्तों भारत में बढ़ रहे बांजबन के पांच मुख्यक कारण हैं क्या है ये कारण आई ये जानते हैं नमबर एक ज़्यादा उम्र में साधी करना आजकर लड़के लड़कियां करियर सेट हो जाने और आर्थिक रूप से सक्षम हो जाने के बाद साधी के फैसले ले रहे हैं यही कारण है कि ज़्यादतर लड़के लड़कियां 30 साल की उम्र के बाद साधी कर रहे हैं इसके अलावा साधी के बाद भी वो कुछ समय तक बच्चे की जिम्मेदारियों से बचना चाहते हैं। डॉक्टर्स मानते हैं कि 35 साल की उम्र के बाद महिलाओं को मा बनने में सामाने से ज़्यादा मुस्किले आती हैं। ज़्यादतर मामलों में नॉर्मल डिलिवरी की बजाए ऑप्रेशन करना पड़ता है और कई कपल्स में सुक्राणों की क्वालिटी भी खराब होने लगती हैं। जिससे उन्हें प्रेगनेंसी में परेशानी आती है। उम्र बढ़ने के कारण हाइपर्टेंसन जैसी दूसरी समस्याई भी आ जाती हैं और इनके कारण फर्टिलिटी प्रभावित होती है। आजकल कम उम्र में सिगरेड, सराब, गुटका और कई बार ड्रक्स की लथ भी लड़के-लड़कियों में काफी बढ़ गई है। इन आज़तों के कारण भी वीरे की गुणवत्ता खराब होती है और स्पर्म काउंट कम होता है। या होने वाले बच्चे में आनुवांसिक तौर पर भी बदलाव कर सकता है। इसी परकार से ऐलकोहल भी टेस्टोस्टेरॉन के उत्पादन को कम करता है। इस्टोरेट जैसे हार्मोन हमारे सरीर के नैचुरल हार्मोन के इस तर में बदलाव लाते हैं जो हमारे स्वास्ते को प्रभावित कर सकते हैं। किसी परकार की दवाओ या ड्रक्स के गलत तरीके से इस्तिमाल के कारण भी इनफर्टिलिटी हो सकती है। आजकर लगबग हर सेक्टर में काम और सफलता का दवाब पहले से ज़्यादा बढ़ गया है। इस कारण से लोग ओवर टाइम, नाइट सिव या घर पर काम करने को मजबूर होते हैं। काम के साथ-साथ सरीर के लिए आराम भी बहुत ज़रूरी है। समय कम होने के कारण ल लोगों में बढ़ती बिमारियां। हाई ब्लड प्रेसर, डाइबेटीज, मोटापा जैसी समस्या आजकल युवाओं में आम हो गई है। इनका प्रभाव व्यक्ति की सेक्स्वाल लाइपर भी पढ़ता है। डाइबेटीज, PCOD यानि पॉलिसिस्टिक ओवरियन डिसीज क कारण महिलाओं में बहुत सी बिमारियां आम हो गई है। 60-70% महिलाओं में ओविलिशन की क्रिया ही नहीं होती। वजन का बढ़ना और व्यायाम की कमी के कारण भी सही मात्रा में हॉर्मोन्स नहीं बन पाते। और यह कारण भी कहीं न कहीं इनफर्टिलिटी के लिए जिम खराब, तमाकू, आदी का सेवन बिल्कुल बंद कर दें। खानपान में पॉश्टिक आहर सामिल करें। और रोजाना थोड़ी एक्सरसाइज भी जरूर करें।